हम लोग एजेंसी से काम नहीं करने चाहते हैं, हमको विभाग में ही रखा जाए।
मांगे हमारा पूरा हो जाएगा लिखित के साथ तो हम अपना काम में निकल जाएंगे।
मेरा बहाली हुआ था 2004 में, लेकिन यह ऑफिस में दिखा रहा है 2000।
बाल बच्चा छोटा छोटा था, छोड़ के हम काम करने आते थे सर सवेरे।
दुर्गा पूजा का माहौल है, चारों तरफ पंडाल का निर्माण हो रहा है, सब तरफ माँ दुर्गा की आराधना के साथ साथ साफ सफाई पर जोर दिया जा रहा है। ऐसे परिस्थिति में अपनी विभिन्न प्रकार की मांगों को लेकर सिमडेगा नगर परिषद के सफाई कर्मी अनिश्चित काल के लिए हड़ताल पर चले गए हैं। नमस्कार, मैं विकास और आप देख रहे हैं simdegasamachar। आज हम इस वक्त यहाँ नगर परिषद के समक्ष हम मौजूद हैं, जहाँ पर आप जैसा कि हम कैमरामैन को दिखाना कहेंगे कि देखिए पूरे नगर परिषद के सफाई कर्मी यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर बैठे हुए हैं। इनकी समस्याओं को प्रशासन तक बात पहुंचे, इसको लेकर हड़ताल कर रहे हैं। इनका कहना है कि बार-बार मांग रखने के बावजूद हमारी मांगों को अनसुना कर दिया जाता है, जिसको लेकर हम आज अनिश्चित काल के लिए हड़ताल पर बैठे हैं। अब जैसा कि जानना चाह रहे थे तो इनके द्वारा हमें जानकारी दिया गया कि इनकी 16 सूत्री मांगे हैं, जिसको लेकर ये यहाँ पर आज धरना दे रहे हैं। इनका कहना है कि इन्हें विगत कई सालों से नगर परिषद की ओर से वेतन मिलती थी, लेकिन अब इन्हें एनजीओ के थ्रू भुगतान मिल रहा है। आदिवासी बहुल क्षेत्र है, अधिकांश लेबर यहाँ पर आदिवासी समुदाय से हैं। ये लोग अपने परिवार को चलाने के लिए दैनिक मजदूरी करते हैं, शहर की सफाई करते हैं ताकि शहर का साफ सुथरा माहौल रहे और पूजा का माहौल में खासकर अगर शहर साफ सुथरा रहे तो उसकी बात ही कुछ है। लेकिन दो दिनों से लगातार ये लोग हड़ताल पर बैठे हैं। ऐसे में शहर का नज़ारा आप भी देख सकते हैं। शहर के जगह-जगह चौक चौराहे पर गंदगी का अंबार लगना शुरू हो गया है, नाली जाम पड़ रहे हैं, सफाई की आवश्यकता है लेकिन सफाई नहीं हो रही है। इनका कहना है कि अगर हमारी मांगों को नहीं सुना गया तो इसी प्रकार आंदोलन जारी रहेगा। हमारे आज इन सफाई कर्मियों से भी हम बात करेंगे कि इनकी क्या कुछ मांगे हैं और किन समस्याओं को लेकर ये आज धरना पर बैठे हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पर एक दीदी है, सुनीता बरला जी, इनसे हम बात करेंगे। इस कर्मचारी संघ का ये शायद अध्यक्ष भी है, तो इनसे हम बात करेंगे कि आखिर क्या समस्या है, क्या मांगे हैं जिसको लेकर हड़ताल कर रहे हैं और इस हड़ताल की वजह से पूरा नगर परिषद का सफाई व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है, पूजा का माहौल में दिक्कत हो रहा है। तो चलिए हम इन्हीं से जानते हैं कि क्या कुछ है। तो हाँ सुनीता जी, बताएं, आप लोग हड़ताल किए हैं, क्या कुछ है, क्या समस्या है, किसको लेकर आप हड़ताल कर रहे हैं?
सर, हम लोग का सोलह सूत्री मांग है, इसमें से मांग है डीए में डीए जोड़ कर दिया जाए, और दैनिक भोगी जो पद है सृजन कर सफ़ाई कर्मियों अस्थायी किया जाए। मृत्यु होने पर उनके आश्रितों को बहाली किया जाए। सफ़ाई कर्मियों को दस लाख का बीमा दिया जाए। और ये पूरा जो ती सोलह सूत्री मांग है, उनको दिया जाए।
जैसा कि इनका कहना है कि सोलह सूत्री मांग है जिसको लेकर इन्होंने हड़ताल किया है, तो इनका कहना है कि वेतन भी हमें समय पर नहीं दिया जाता है। आदिवासी मूलवासी क्षेत्र में बाहर की कंपनी आई है, जबकि इनका कहना है कि यहाँ के स्थानीय लोगों को काम मिलना चाहिए, एजेंसी भी यहाँ की स्थानीय ना होकर नगर परिषद के माध्यम से इनका काम होना चाहिए। इनकी और क्या कुछ बातें हैं हम यहीं से जानेंगे कि इनको क्या क्या समस्या वेतन को लेकर हो रही है।
सर, हम लोग को हमारे एसडीएम सर थे, जब मीटिंग में बोले कि दो तारीख तक आपको पगार दिया जाएगा, उसमें से उनका एजेंसी का कहना है कि पाँच तारीख तक हमको टाइम दिया जाए। हमने बोले कि पाँच तारीख तक टाइम दे रहे हैं, फिर भी पाँच तारीख से भी ओवर कर देते हैं, तब हम लोग एक्शन में आते हैं। जब एक्शन में आ जाते हैं तो पैसा दिया जाता है। और हम लोग का जो एजेंसी जब से दिया गया है तब से हम लोग को अशांति है। हम लोग एजेंसी से काम नहीं करने चाहते हैं, हमको विभाग में ही रखा जाए।
जैसा कि इनका मांग है कि ये एजेंसी के माध्यम से काम करना नहीं चाहते हैं, इनका कहना है कि हमें विभाग के माध्यम से काम कराए ताकि हमें काम करने में दिक्कत ना है और शहर की साफ सफाई व्यवस्था बनी रहे। हमारे साथ यहाँ पर और एक भाई मौजूद हैं, मैं इन लोगों से भी जानना चाहूँगा, जितुआ जी हैं, इनसे भी मैं जानना चाहूँगा कि इनके साथ क्या समस्या है, इनकी क्या बातें हैं, इनसे भी हम सुनते हैं। हाँ तो बताएं।
सर, हम लोग अपनी मांगों को लेकर पहले से हम लोग का तीन साल से बढ़ोतरी डीए में डीए जोड़ के दिया जाता था, उसको रोक दिया गया है और तीन साल तक नहीं दिया गया है, उसकी मांग रखे हैं। फिर हम लोग साफ सफाई करने वाले कर्मचारी सब पर हमारे विभाग एनजीओ में डाल दिया है। एनजीओ में हम लोग काम करना नहीं चाहते हैं, एनजीओ यहाँ से हटाया जाए, हम विभाग में काम करना चाहते हैं। सारे कर्मचारी विभाग की ओर से काम करेंगे और हम लोग का डीए में डीए जो पैसा बढ़ती बढ़ोतरी आता है उसको दिया जाए। पहले जो दिया जाता था, पहले मैंने 2017-18 में दिया गया डीए में डीए, वही डीए हम लोग को चाहिए जो कि हम लोग को डीए में डीए जोड़ के दिया जाए, जिससे हम लेबर अपने काम पर या मांगे हम लोग पूरे हो जाएगा लिखित के साथ, तो हम अपना काम में निकल जाएंगे साफ सफाई में।
जैसा कि इनका कहना है कि हमारी मांगे अगर सोलह सूत्री मांगे पूरी हो जाती है तो हम काम पर लौटेंगे और शहर की जो सफाई व्यवस्था है उस पर पूरे तनमन के साथ काम करेंगे। हमारे साथ एक भाई और भी मौजूद है जिनका भी दर्द हमने सुना है। इनका कहना है कि मैं 19 सालों से यहाँ पर काम कर रहा हूँ और 19 सालों से काम करते हुए ये भावुक हो गए, कल रो पड़े थे कि इनका कहना है कि मुझे यहाँ से निकाल कर एनजीओ में डाल दिया। आखिर क्या गलती थी कि 19 सालों का मेरा मेहनत का आज मुझे नगर परिषद ने ये सजा दिया है। तो हम इनसे जानना चाहेंगे, क्या नाम हुआ आपका?
उत्तम मिंज।
उत्तम मिंज। हाँ बताएं, आपके साथ क्या दिक्कत है?
दिक्कत तो मेरा यही है जो हम इतना दिन से यहाँ कर्मचारी के रूप में काम कर रहे थे। मेरा बहाली हुआ था 2004 में, लेकिन यह ऑफिस में दिखा रहा है 2008 से। और हम इतना दिन सबसे पुराना है, पहले लेबर करते थे और भी है सब ये मेरा जो है पुराना में से भी खड़े हो जाएंगे, अपना अपना पक्ष रखेंगे। मेरा कहना है कि हम लोग को ऑफिस लिया जाए, ऑफिस से काम करेंगे।
जैसे कि इनका मांग है कि हम 2008 से कागज़ में दिखाया जा रहा है, तो कुल मिलाकर कहा जाए तो 12-13 साल हो गया है और इनको रखा गया है और इनकी मांगों को सुना नहीं जा रहा है, इन्हें बाहर रखा है। इनका मांग है कि एनजीओ को हटाकर नगर परिषद की ओर से इनका काम किया जाए। हमारे साथ एक बहन और मौजूद है, इनसे भी हम बात करेंगे। हम चाहेंगे इनके बारे में भी कि इनके साथ क्या समस्या है, ये भी बताएं।
सर हम 2005 से काम करते आ रहे हैं, जब से कि एनएसी उधर आता था तब से। उसके बाद हुआ नगर पंचायत, फिर उसके बाद हुआ नगर परिषद। तो अभी नगर परिषद में नाम से जाना जा रहा है, सब कोई जान रहा है, तब से हम काम कर रहे हैं। और अभी हमको एनजीओ की तरफ डाल दिया है। जब मेरा बाल बच्चा छोटा छोटा था, छोड़ के हम काम करने आते थे सर सुबेरे सर आज भी करते आ रहे हैं। और अब बड़ा बड़ा हो गया, पढ़ लिख रहा है, तो अभी पैसा भी कम हो रहा है हम लोग के लिए। काहे कि पहले एरियर भी मिलता था, जब एक दिन में हम लोग को साठ रुपया जबकि मिलता था, ऐसा ही करते करते बढ़ते बढ़ते अभी इतना बढ़ा और अभी भी तीन साल से बढ़ोतरी नहीं हो रहा है। क्यों?
इनका कहना है कि छोटे-छोटे बच्चों को छोड़कर काम पे आते थे। महंगाई दिनों दिन बढ़ रहा है, लेकिन नगर परिषद का भुगतान का जो दर है वो नहीं बढ़ रहा है, जिसके कारण इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो हम भी यही चाहेंगे कि जो भी सफाई कर्मचारी हैं, इनका नगर परिषद की ओर से जो इनकी जो मांगे हैं उनको बीच में मध्यस्थता के साथ प्रतिनिधिमंडल बैठे और इनकी मांगों को सुने। इनकी समस्या भी जायज़ है। नगर परिषद इनकी मांगों को सुनते हुए इनकी समस्याओं को जाने, ताकि सिमडेगा शहर की सफाई व्यवस्था जो है पूजा के दौरान किसी प्रकार दिक्कत ना हो। धन्यवाद।